हाई वीवर्स रिकवरी प्रोसीडिंग में अपना क्लेम बचाने के लिए यह मेरा अगला वीडियो है वीवर्स में आपको बताना चाहरे हूं कि अगर आपके पास कोई चेक है कोई एग्रीमेंट है कोई किसी किसम का नेगोशेबल इंस्टूमेंट है या कोई बिल वगएरा है तो सबसे अच्छा विकल्ब है समरी सूट रिकवरी सूट फाल करने के बतले में जो जिसमें आपका पैसा बहुत तरीका से रिकवर हो जाता है इसको लेकर मैंने वीडियो भी काफी बनाये हैं जिसके डिसक्रिप्ष बॉक्स में डाल दिया है देखिए मिवर्स जिया श आहां पर उसको करनों परमि radically लीनी और यह पहले हैं आम समयसी फॉरट करते हैं के तूंत यह को इक iPhone कर लिकीशन करते हैं किसे हम कोयी चैनल में कहते हैं समवार जर्ज्मेंट। उन्हीं divor जबेक सिर्ग्धाफ जर्ज्मेंट व्यों कते हैं यह आता है under order 37 rule 3 sub rule 4 इसका डिस्क्रिशन भी आप मेरे स्क्रीन पर देख रहे होंगे यह समझ फो जज्जमेंट फाइल करने के बाद defendant को permission लेना पड़ता है court से यह कहके कि मुझे मेरे पास defense मौझूद है कुछ चीज़े हैं जो मेरे favor में हैं इसलिए मुझे यह suit को defend करने दिया जाए गौर से सुनिएगा यह दूसरे प्रोसेडिंग से बिल्कुल हट के है और बिल्कुल अलग है तो जब यह permission मांगता है court से तो court को पूरा पैसा deposit करने के यह हो सकता है court उसका 50% amount 25% amount जितना court को लगता है court उतना अतना amount जो है court में deposit करने के लिए defendant को बोल सकता है तो यहां पर आपके पैसे secure हो जाते हैं उतने पैसे जितने पैसे उसने court के अंदर deposit किया हुआ है तो यह एक extra विकल्प आपके पास मौझूद है अगर आपने summary suit फाइल किया है तो अगर डिफेंडेंट ने permissionally court से अपने दावे को डिफेंड करने के लिए या अपना पक्ष रिपेसेंट करने के लिए तो डायरेक्ली जज्जमेंट पास कर देगा कि तुम्हारे अगेंस में इतना इतना है यह दावा है आपके अगेंस में इतना ओर्डर में पास कर दाओं एस पर दख्लेम अमाउंट प्लेंट उतना पैसा आपको देना ही पड़ेगा तो यह होता है summary suit जो बहुत जल्दी खत्म हो जाता है इसके अंदर इंपॉर्टन रोल डॉक्यमें इसके अंदर ही प्रोविजन के अंदर दिया वाई CPC के अंदर के इसे इतने इतने टाइम पिरियोड के अंदर यह स्टीजिस क्रॉस होनी चाहिए और इसकी सबसे अच्छी चीज़े समंस फो जज्जमेंट जो मैंने अभी आपको बताया जिसके अंदर डिफेंडन को अग नहीं के अपको पैसे इसको कोड्में डिपाउजिट करने पड़ेंगे आपकी मर्जी उस दिपाउजित अमाउंट को या वाप कोड्मेजर के सकते हैं कि उस्की डूसरे अच्छी में तो जब वहिसा इंवस्ट्र रहे गा तो जब पुरा बैटर खथम होने के बाद अगर आपके favor में order आता है तो जब वो पैसे आपको return मिलेंगे तो investment का जो interest amount रहेगा interest amount के साथ आपको मिलेंगे तो यह था summary proceeding के अंदर अपना दावा अपना claim amount बचाने का एक तरीका इसके इलावा और भी आगे दूसरे तरीके हैं अगर आपकी property को लेकर अगर आपने कोई दावा पेश किया है कोट के अंदर यह तो मैंने अभी सी money transaction को लेकर अब तक बताया था summary suit 138 का लेकिर अभी मैं आगे की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपने किसी एक पर्टिकुलर टापड़ेश किंद को लेकर इमओ इंद आपके लिए अगला वीडियो ज़रूर देख है यह यह तरह